जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में गौतम बुद्ध से संबंधित 100 महत्वपूर्ण प्रश्नों को हम लोग पढ़ेंगे जो बार-बार परीक्षाओं में पूछे जा रहे हैं। पहला प्रश्न है, गौतम बुद्ध किस धर्म से संबंधित थे? तो बौद्ध धर्म से। दूसरा प्रश्न है, गौतम बुद्ध जी का जन्म कहाँ हुआ था? उत्तर लुम्बिनी में। गौतम बुद्ध जी का जन्म कहाँ हुआ था? लुम्बिनी में। नेक्स्ट है, गौतम बुद्ध जी के पिता का क्या नाम था? शुद्धोधन। उत्तर है शुद्धोधन। नेक्स्ट, गौतम बुद्ध के माता का क्या नाम था? गौतम बुद्ध के माता का नाम माया देवी। उत्तर माया देवी। नेक्स्ट है, गौतम बुद्ध के बचपन का क्या नाम था? उत्तर सिद्धार्थ। गौतम बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? सिद्धार्थ। नेक्स्ट है, गौतम बुद्ध जी के घर त्यागने को बौद्ध धर्म में क्या कहा गया है? तो गौतम बुद्ध जी के घर त्यागने को बौद्ध धर्म में महाभिनिष्क्रमण कहा गया है, महाभिनिष्क्रमण। नेक्स्ट है, गौतम बुद्ध जी को किस नदी के किनारे ज्ञान प्राप्त हुआ? गौतम बुद्ध को किस नदी के किनारे ज्ञान प्राप्त हुआ? उत्तर निरंजना नदी, निरंजना नदी के किनारे। नेक्स्ट, गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति को बौद्ध धर्म में क्या कहा गया है? गौतम बुद्ध की ज्ञान प्राप्ति को बौद्ध धर्म में क्या कहा गया है? तो धर्म चक्र प्रवर्तन कहा गया है, धर्म चक्र प्रवर्तन। नेक्स्ट, गौतम बुद्ध ने सबसे पहले उपदेश कहाँ दिया? गौतम बुद्ध ने सबसे पहले उपदेश कहाँ दिया? सारनाथ में। उत्तर सारनाथ। नेक्स्ट, गौतम बुद्ध ने सबसे अधिक उपदेश कहाँ दिया? गौतम बुद्ध ने सबसे अधिक उपदेश श्रावस्ती में दिया। कहाँ? श्रावस्ती में। नेक्स्ट, गौतम बुद्ध के गुरु का क्या नाम था? गौतम बुद्ध के गुरु का क्या नाम था? उत्तर अलार कलाम और उदक रामपुत्र। गौतम बुद्ध के गुरु का नाम था अलार कलाम और दूसरे गुरु का नाम था उदक रामपुत्र। नेक्स्ट है, काफ़ी ये महत्वपूर्ण प्रश्न है, अलार कलाम और उदक रामपुत्र जो थे गौतम बुद्ध के गुरु थे। नेक्स्ट है, गौतम बुद्ध की मृत्यु को बौद्ध धर्म में किस नाम से जाना जाता है? उत्तर महापरिनिर्वाण। गौतम बुद्ध की मृत्यु को बौद्ध धर्म में किस नाम से जाना जाता है? महापरिनिर्वाण। नेक्स्ट है, गौतम बुद्ध के त्रिरत्न कौन-कौन से हैं? गौतम बुद्ध के त्रिरत्न कौन-कौन से हैं? उत्तर बुद्ध, धम्म तथा संघ। गौतम बुद्ध के तीन त्रिरत्न जो है कौन-कौन है? बुद्ध, धम्म तथा संघ है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है, बौद्ध धर्म में गौतम बुद्ध के भिक्षुक के निवास स्थान को क्या कहा जाता था? बौद्ध धर्म में गौतम बुद्ध के भिक्षुक के निवास स्थान को क्या कहा जाता था? उत्तर विहार, विहार कहा जाता था। इसी के नाम पर हमारे, हमारा राज्य का नाम बिहार पड़ा। नेक्स्ट, बौद्ध धर्म में पूजा स्थल को क्या कहा जाता था? बौद्ध धर्म में पूजा स्थल को चैत्य कहा जाता था। क्या कहा जाता था? चैत्य। नेक्स्ट है, बौद्ध धर्म की पवित्र दिशा कौन सी थी? बौद्ध धर्म की पवित्र दिशा कौन सी थी? दक्षिण। नेक्स्ट है, बौद्ध धर्म का प्रचार किस भाषा में किया गया था? उत्तर पाली भाषा में। बौद्ध धर्म का प्रचार किस भाषा में किया गया था? पाली भाषा में। नेक्स्ट है, बौद्ध साहित्य के त्रिपिटक कौन कौन से हैं? बौद्ध साहित्य के त्रिपिटक कौन कौन से हैं? उत्तर होगा सूत्र पिटक, विनय पिटक और अभिधम्म पिटक। बौद्ध साहित्य के त्रिपिटक कौन कौन से हैं? तो सूत्र पिटक, विनय पिटक और अभिधम्म पिटक। नेक्स्ट है, आजीवक संप्रदाय की स्थापना किसने की थी? आजीवक संप्रदाय की स्थापना किसने की थी? उत्तर मखली मखली पुत्र गोसाल ने, मखली पुत्र गोसाल ने। नेक्स्ट है, किस बौद्ध संगति में बौद्ध धर्म को दो भागों में बांटा? किस बौद्ध संगीति में बौद्ध धर्म को दो भागों में बांटा? उत्तर चतुर्थ बौद्ध संगीति, चतुर्थ बौद्ध संगीति। नेक्स्ट है, महात्मा बुद्ध ने तृष्णा की घटना को क्या कहा था? महात्मा बुद्ध ने तृष्णा की घटना को क्या कहा था? निर्वाण, निर्वाण कहा था। नेक्स्ट है, शून्यवाद के प्रवर्तक कौन थे? उत्तर नागार्जुन। शून्यवाद के प्रवर्तक कौन थे? नागार्जुन। नेक्स्ट, विज्ञानवाद के प्रवर्तक कौन थे? विज्ञानवाद के प्रवर्तक कौन थे? मैत्रेय नाथ। मैत्रेय नाथ जो थे विज्ञानवाद के प्रवर्तक थे। नेक्स्ट है, गौतम बुद्ध ने सबसे पहले तपस्या कहाँ की? गौतम बुद्ध ने सबसे पहले तपस्या कहाँ की? उत्तर होगा उरुवेला में, उरुवेला में। नेक्स्ट है, तिब्बत में बौद्ध धर्म का प्रचार करने वाले भिक्षुक का नाम क्या था? तिब्बत में बौद्ध धर्म का प्रचार करने वाले भिक्षुक का नाम क्या था? उत्तर पद्म संभव था। पद्म संभव तिब्बत में बौद्ध धर्म का प्रचार करने वाले भिक्षुक का नाम था। नेक्स्ट है, बौद्ध धर्म में शिक्षा का प्रधान केंद्र कहाँ था? बौद्ध धर्म में शिक्षा का प्रधान केंद्र कहाँ था? उत्तर नालंदा तथा विक्रमशिला विश्वविद्यालय। नालंदा तथा विक्रमशिला विश्वविद्यालय जो था बौद्ध धर्म में शिक्षा का प्रधान केंद्र था। नेक्स्ट है, प्रथम बौद्ध संगीति कब हुई? प्रथम बौद्ध संगीति जो है चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुई। कब? चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में। नेक्स्ट नेक्स्ट है, तो क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, प्रथम बौद्ध संगति, प्रथम बौद्ध संगीति किसके शासनकाल में हुई? अजात शत्रु। किसके? अजात शत्रु के शासनकाल में हुई। नेक्स्ट है, प्रथम बौद्ध संगीत की अध्यक्षता किसने की थी? तो महाकश्यप ने की थी। किसने? महाकश्यप ने। नेक्स्ट है, प्रथम बौद्ध संगीति कहाँ आयोजित हुई थी? तो राजगृह में। प्रथम बौद्ध संगीति कहाँ आयोजित हुई थी? राजगृह में। नेक्स्ट है, द्वितीय बौद्ध संगीति कब हुई? उत्तर तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व, तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में। द्वितीय बौद्ध संगीति कब हुई? तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में। नेक्स्ट है, द्वितीय बौद्ध संगीति का आयोजन किसके शासनकाल में हुआ था? द्वितीय बौद्ध संगीति का आयोजन जो है किसके शासनकाल में हुआ था? तो कालाशोक के शासनकाल में। किसके? कालाशोक के शासनकाल में। नेक्स्ट है, द्वितीय बौद्ध संगीति का आयोजन कहाँ हुआ था? उत्तर वैशाली, वैशाली में हुआ था द्वितीय बौद्ध संगीति का आयोजन। नेक्स्ट है, द्वितीय बौद्ध संगीति की अध्यक्षता किसने की थी? साबा कामी, सबा कामी ने। किसने? सबा कामी ने द्वितीय बौद्ध संगीति की अध्यक्षता की थी। नेक्स्ट है, तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन कब किया गया? तो उत्तर होगा 255 ईसा पूर्व। तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन कब किया गया? 255 ईसा पूर्व में। नेक्स्ट है, तृतीय बौद्ध संगीति किसके शासनकाल में आयोजित हुई थी? तृतीय बौद्ध संगीति किसके शासनकाल में आयोजित हुई थी? उत्तर काल अशोक के। नेक्स्ट, तृतीय बौद्ध संगीत की अध्यक्षता किसने की थी? उत्तर मोगलीपुत्र ने। किसने? मोगलीपुत्र ने तृतीय बौद्ध संगीति की अध्यक्षता की थी। नेक्स्ट है, तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन कहाँ किया गया था? तृतीय बौद्ध संगीति की का आयोजन कहाँ किया गया था? उत्तर पाटलिपुत्र। नेक्स्ट, कौन सी बौद्ध संगीत बिहार में नहीं हुई? कौन सी बौद्ध संगीति बिहार में नहीं हुई? उत्तर चतुर्थ बौद्ध संगीति, ये कुंडलवन कश्मीर में हुई थी। कहाँ? कुंडलवन कश्मीर में हुई थी चतुर्थ बौद्ध संगीति। नेक्स्ट है, चतुर्थ बौद्ध संगीति का आयोजन कब किया गया? चतुर्थ बौद्ध संगीति का आयोजन कब किया गया? प्रथम शताब्दी में, प्रथम शताब्दी में। नेक्स्ट, चतुर्थ बौद्ध संगीति की अध्यक्षता किसने की थी? उत्तर वसुमित्र ने। चतुर्थ बौद्ध संगीति की अध्यक्षता किसने की थी? वसुमित्र ने। नेक्स्ट, चतुर्थ बौद्ध संगीति कहाँ आयोजित की गई थी? उत्तर, उत्तर होगा कुंडलवन कश्मीर में। कुंडलवन जो है कश्मीर में ये चतुर्थ बौद्ध संगीति का आयोजन हुआ था। नेक्स्ट है, एशिया की ज्योति किसे कहा जाता है? एशिया की ज्योति, लाइट ऑफ एशिया किसे कहा जाता है? उत्तर गौतम बुद्ध। नेक्स्ट, गौतम बुद्ध किस कुल से संबंधित थे? उत्तर शाक्य कुल से। गौतम बुद्ध किस कुल से संबंधित थे? शाक्य कुल से। नेक्स्ट, गौतम बुद्ध का पालन पोषण किसने किया था? उत्तर प्रजापति गौतम, प्रजापति गौतमी ने किया था। गौतम बुद्ध का पालन पोषण किसने किया था? यह गलत है, प्रजापति गौतमी ने किया था। नेक्स्ट है, गौतम बुद्ध के पुत्र का क्या नाम था? गौतम बुद्ध की, बुद्ध के पुत्र का नाम क्या था? राहुल। नेक्स्ट है, गौतम बुद्ध को किस दिन ज्ञान की प्राप्ति हुई थी? गौतम बुद्ध को किस दिन ज्ञान की प्राप्ति हुई थी? उत्तर वैशाख पूर्णिमा की रात को। वैशाख पूर्णिमा की रात को जो है गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। नेक्स्ट है, गौतम बुद्ध को किस पेड़ के नीचे ज्ञान की प्राप्ति हुई? उत्तर पीपल वृक्ष, पीपल वृक्ष के नीचे। नेक्स्ट है, गौतम बुद्ध सॉरी बौद्ध धर्म का सबसे ज़्यादा प्रचार प्रसार किस राज्य में हुआ? बौद्ध धर्म का सबसे ज़्यादा प्रचार प्रसार किस राज्य में हुआ? उत्तर कोसल राज्य में, कोसल राज्य में। नेक्स्ट है, गौतम बुद्ध ने किस आग्रह, किसके आग्रह पर वैशाली संघ में स्त्रियों के प्रवेश को अनुमति दी थी? गौतम बुद्ध ने किसके आग्रह पर वैशाली में स्त्रियों के प्रवेश को अनुमति दी थी? उत्तर प्रिय शिष्य आनंद के आग्रह पर, प्रिय शिष्य आनंद के आग्रह पर। नेक्स्ट है, आजीवक संप्रदाय की स्थापना किसने की थी? आजीवक संप्रदाय की स्थापना किसने की थी? उत्तर मखली पुत्र गोसाल ने, मखली पुत्र गोसाल ने आजीवक संप्रदाय की स्थापना की, की थी। नेक्स्ट है, गौतम बुद्ध को कितने वर्ष की कठिन तपस्या के बाद ज्ञान की प्राप्ति हुई थी? उत्तर छः वर्ष। गौतम बुद्ध को कितने वर्ष की कठिन तपस्या के बाद ज्ञान की प्राप्ति हुई थी? उत्तर छः वर्ष की। नेक्स्ट है, गौतम बुद्ध को, गौतम बुद्ध के पांच प्रिय शिष्य कौन कौन थे? गौतम बुद्ध के पांच प्रिय शिष्य कौन कौन थे? उत्तर अनिरुद्ध, आनंद, सरिपुत्र, उपाली और मेदल, मेदगलायन। कौन कौन थे? गौतम बुद्ध के पांच प्रिय शिष्य कौन कौन थे? अनिरुद्ध, आनंद, सरिपुत्र, उपाली, मोदगलायन। ये पांचों जो थे गौतम बुद्ध के पांच प्रिय शिष्य थे। नेक्स्ट है, बौद्ध धर्म के प्रचार में किसने विशिष्ट योगदान दिया था? बौद्ध धर्म के प्रचार में किसने विशिष्ट योगदान दिया था? उत्तर अशोक, मिनांडर, कनिष्क, हर्षवर्धन ने जो है बौद्ध धर्म के प्रचार में विशिष्ट योगदान दिया था। किसने? अशोक, मिनांडर, कनिष्क, हर्षवर्धन ने। नेक्स्ट है, बुद्ध के पंचशील सिद्धांत का वर्णन किस उपनिषद में मिलता है? बुद्ध के पंचशील सिद्धांत का वर्णन किस उपनिषद में मिलता है? उत्तर छांदोग्य उपनिषद में, छांदोग्य उपनिषद में। नेक्स्ट है, गौतम बुद्ध ने पांच, गौतम बुद्ध ने सबसे अंत में किसे उपदेश दिया था? उत्तर भद्रक को। गौतम बुद्ध ने सबसे अंत में किसे उपदेश दिया था? उत्तर भद्रक। नेक्स्ट है, गौतम बुद्ध जी की मृत्यु कब हुई? गौतम बुद्ध जी की मृत्यु कब हुई? उत्तर चार सौ तिरासी ईसा पूर्व अस्सी वर्ष की अवस्था में। गौतम बुद्ध की मृत्यु जो है चार सौ तिरासी ईसा पूर्व अस्सी वर्ष की अवस्था में हुई थी। नेक्स्ट है, कितने वर्ष की अवस्था में गौतम बुद्ध की मृत्यु हुई थी? उत्तर अस्सी वर्ष की अवस्था में। नेक्स्ट, गौतम बुद्ध की मृत्यु कहाँ पर हुई थी? उत्तर कुशीनगर। गौतम बुद्ध की मृत्यु कहाँ हुई? कुशीनगर में। नेक्स्ट, गौतम बुद्ध की मृत्यु को बौद्ध धर्म में क्या, क्या कहा गया है?
गौतम बुद्ध की मृत्यु को बौद्ध धर्म में क्या कहा गया है? उत्तर महापरिनिर्वाण कहा गया है। नेक्स्ट है, गौतम बुद्ध की मृत्यु किस कारण हुई थी? उत्तर रक्तातिसार के कारण। गौतम बुद्ध की मृत्यु किस कारण हुई थी? रक्तातिसार के कारण हुई थी। नेक्स्ट है, सूत पिटक को प्रारंभिक बौद्ध धर्म का क्या कहा गया है? सूत पिटक को प्रारंभिक बौद्ध धर्म का क्या कहा गया है? इंसाइक्लोपीडिया कहा गया है, इंसाइक्लोपीडिया। नेक्स्ट, बुद्ध के पूर्व जन्म की कथाएं किस पिटक में वर्णित है? बुद्ध के पूर्व जन्म की कथाएं किस पिटक में वर्णित है? उत्तर सूत पिटक में। नेक्स्ट, बौद्ध ग्रंथों में संस्कृत का प्रयोग किस पिटक से प्रारंभ होता है? बौद्ध धर्म में संस्कृत का प्रयोग किस पिटक से प्रारंभ होता है? उत्तर अभिधम्म पिटक से। नेक्स्ट, गौतम बुद्ध ने कितने वर्ष की अवस्था में गृह त्याग किया था? गौतम बुद्ध ने कितने वर्ष की अवस्था में गृह त्याग किया था? उत्तर उनतीस वर्ष की अवस्था में। नेक्स्ट, बौद्ध धर्म में कष्टों का कारण किसे बताया गया है? बौद्ध धर्म में कष्टों का कारण इच्छा को बताया गया है, इच्छा को। नेक्स्ट, बौद्ध धर्म का परम लक्ष्य क्या था? बौद्ध धर्म का परम लक्ष्य क्या था? उत्तर निर्वाण। नेक्स्ट, बौद्ध धर्म का संस्थापक किसे माना जाता है? बौद्ध धर्म का संस्थापक गौतम बुद्ध को माना जाता है। किसे? गौतम बुद्ध को। नेक्स्ट, महात्मा बुद्ध ने बौद्ध धर्म का सर्वप्रथम अनुयायी किसे बनाया था? महात्मा बुद्ध ने बौद्ध धर्म का सर्वप्रथम अनुयायी किसे बनाया था? उत्तर तपस्वी और कल्पिक को। तपस्वी और कल्पिक को महात्मा बुद्ध ने बौद्ध धर्म का सर्वप्रथम अनुयायी बनाया था। नेक्स्ट, गौतम बुद्ध जी का विवाह कितने वर्ष की अवस्था में हुई थी? उत्तर सोलह वर्ष की अवस्था में यशोधरा के साथ हुआ था इनका विवाह। गौतम बुद्ध जी का विवाह कितने वर्ष की अवस्था में हुआ था? सोलह वर्ष की अवस्था में यशोधरा के साथ। नेक्स्ट, गौतम बुद्ध का विवाह किसके साथ हुआ था? उत्तर यशोधरा से। नेक्स्ट, गौतम बुद्ध के प्रिय घोड़ा का क्या नाम था? उत्तर कंथक। गौतम बुद्ध के प्रिय घोड़ा का नाम था कंथक। नेक्स्ट, विश्व का दूसरा सबसे बड़ा धर्म कौन सा है? विश्व का दूसरा सबसे बड़ा धर्म बौद्ध धर्म है। नेक्स्ट, विश्व में सबसे अधिक बौद्ध धर्म के लोग कहाँ रहते हैं? उत्तर चीन में। विश्व में सबसे अधिक बौद्ध धर्म के लोग कहाँ रहते हैं? चीन में। नेक्स्ट, गौतम बुद्ध के किसी घटना का प्रतीक पीपल का पेड़ है। गौतम बुद्ध के किस घटना का प्रतीक पीपल का पेड़ है? ज्ञान प्राप्ति का प्रतीक पीपल का पेड़ है। नेक्स्ट, गौतम बुद्ध के ज्ञान का प्रतीक क्या था? गौतम बुद्ध के ज्ञान का प्रतीक प्रतीक क्या था? उत्तर पीपल का पेड़ था। नेक्स्ट, गौतम बुद्ध के निर्वाण का क्या प्रतीक था? उत्तर बोधि वृक्ष। गौतम बुद्ध के निर्वाण का क्या प्रतीक था? उत्तर बोधि वृक्ष। नेक्स्ट, गौतम बुद्ध की गृह त्याग की गृह त्याग का प्रतीक है उत्तर घोड़ा। गौतम बुद्ध के गृह त्याग का प्रतीक क्या है? घोड़ा है।
नेक्स्ट, गौतम बुद्ध की मृत्यु का क्या प्रतीक है? उत्तर स्तूप। गौतम बुद्ध की मृत्यु का क्या प्रतीक है? उत्तर स्तूप। नेक्स्ट, गौतम बुद्ध के जन्म स्थान का संकेत किस स्तंभ लेख में मिलता है? गौतम बुद्ध के जन्म स्थान का संकेत किस स्तंभ लेख में मिलता है? उत्तर रमनदेई स्तंभ लेख, रमनदेई स्तंभ लेख में मिलता है। नेक्स्ट, बौद्ध धर्म में प्रत्यक्ष मतदान को क्या कहा जाता है? उत्तर विभतक कहा जाता है। बौद्ध धर्म में प्रत्यक्ष मतदान को विभतक कहा जाता है। नेक्स्ट, बौद्ध के प्रस्ताव पाठ को क्या कहा जाता है? बौद्ध के प्रस्ताव पाठ को क्या कहा जाता है? नति कहा जाता है। नेक्स्ट, गौतम बुद्ध का सारथी कौन था? उत्तर चन्ना था। गौतम बुद्ध का सारथी कौन था? चन्ना। नेक्स्ट, गौतम बुद्ध के पिता किस गण से संबंधित थे? गौतम बुद्ध के पिता किस गण से संबंधित थे? उत्तर शाक्य गण से। नेक्स्ट, गौतम बुद्ध की मौसी का क्या नाम है? गौतम बुद्ध की मौसी का नाम प्रजापति गौतमी है। प्रजापति गौतमी है। गौतम बुद्ध की मौसी का नाम प्रजापति गौतमी है। यह दुनिया दुखों से भरी हुई है किसने कहा था? यह दुनिया दुखों से भरी हुई है किसने कहा था? उत्तर गौतम बुद्ध ने उपदेशों के हवाले से कहा था। गौतम बुद्ध ने उपदेशों के हवाले से यह बात कहा था कि यह दुनिया दुखों से भरी हुई है। नेक्स्ट, जातक प्रमुख ग्रंथ किस धर्म का है? जातक प्रमुख ग्रंथ किस धर्म का है? उत्तर बौद्ध धर्म का। नेक्स्ट, बुद्ध के उपदेशों का संग्रह किस में मिलता है? बुद्ध के उपदेशों का संग्रह सूत पिटक में मिलता है। किसमें? सूत पिटक में। नेक्स्ट, गौतम बुद्ध द्वारा भिक्षुणी संघ की स्थापना कहाँ की गई थी? गौतम बुद्ध द्वारा भिक्षुणी संघ की स्थापना वैशाली में की गई थी। नेक्स्ट, बौद्ध धर्म की पूजा स्थल को क्या कहा जाता था? उत्तर चैतन्य मंडप कहा जाता था। बौद्ध धर्म के पूजा स्थल को चैतन्य मंडप कहा जाता था। नेक्स्ट, बौद्ध धर्म में प्रवेश को क्या कहा जाता था? उत्तर उपसंपदा या प्रवज्जा कहा जाता था। बौद्ध धर्म में प्रवेश को क्या कहा जाता था? उपसंपदा या प्रवज्जा कहा जाता था। नेक्स्ट, गौतम बुद्ध के सबसे प्रिय शिष्य का क्या नाम था? उत्तर आनंद। गौतम बुद्ध के सबसे प्रिय शिष्य का नाम क्या था? आनंद था। नेक्स्ट, गौतम बुद्ध की प्रथम महिला शिष्य कौन थी? उत्तर प्रजापति गौतमी, उनकी मौसी। गौतम बुद्ध की प्रथम महिला शिष्य कौन थी? प्रजापति गौतमी, जो कि गौतम बुद्ध की मौसी थी। नेक्स्ट, बोधि वृक्ष किसने कटवाया था? बोधि वृक्ष को बंगाल के शासक शशांक ने कटवाया था। किसने? बंगाल के शासक शशांक ने बोधि वृक्ष को कटवाया था। नेक्स्ट, बौद्ध का पवित्र त्यौहार कौन सा है? बौद्ध का पवित्र त्यौहार वैशाख पूर्णिमा है। कौन? वैशाख पूर्णिमा। नेक्स्ट, बुद्ध की प्रथम मूर्ति किस कला में बनी थी? बुद्ध की प्रथम मूर्ति किस कला में बनी थी? मथुरा कला में बनी थी। नेक्स्ट, भारत से बाहर बौद्ध धर्म को फैलाने का श्रेय किस सम्राट को जाता है? भारत से बाहर बौद्ध धर्म को फैलाने का श्रेय किसे जाता है? किस सम्राट को? सम्राट अशोक को जाता है। नेक्स्ट, कुंडलवन कुंडलवन कश्मीर में कौन सी बौद्ध संगीति आयोजित की गई थी? कुंडलवन बौद्ध कुंडलवन कश्मीर में कौन सी बौद्ध संगीति आयोजित की गई थी? चतुर्थ बौद्ध संगीति। नेक्स्ट, गौतम बुद्ध के मृत्यु के बाद उनके शरीर के अवशेषों को कितने भागों में बांटा गया? उत्तर आठ भागों में। नेक्स्ट, गौतम बौद्ध धर्म में सम्मिलित होने के लिए न्यूनतम आयु क्या थी? उत्तर पंद्रह वर्ष। बौद्ध धर्म में सम्मिलित होने के लिए न्यूनतम आयु कितनी थी? पंद्रह वर्ष। तो धन्यवाद साथियों वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइए। बाद मिलते हैं अगले वीडियो में।